नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 9 मई 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, दो इश्यूज हैं, एक तो है लुक वेस्ट पॉलिसी से रिलेटेड और एक हम डिस्कस करने वाले हैं कि मुस्लिम्स जो हैं, मुस्लिम कम्युनिटी जो है उसका हायर एजुकेशन में जो पार्टिसिपेशन है, एनरोलमेंट रेट है, वो लगातार डिक्लाइन कर रहा है। तो उसके कारण क्या है, कैसे इस प्रॉब्लम को हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो इस तरीके से दो आर्टिकल्स हमारे पास में, दो इश्यूज हैं, उनको देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है Looking West से रिलेटेड। देखो, अभी संडे को एक मीटिंग होती है सऊदी अरब में और उस मीटिंग में पार्टिसिपेट कौन करते हैं? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हमारी तरफ से तो अजीत डोवल जी, बाकी यूएस की तरफ से यूएसए के यूएसए की तरफ से उनके काउंटर पार्ट हो गए, मतलब उनके सिक्योरिटी एडवाइज़र हो गए, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र सऊदी अरब की तरफ से और यूएई की तरफ से। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो यहाँ पर इंडिया ने अपनी एक आउटरीच शो की है यूएस, सऊदी अरब और यूएई के साथ बातचीत करके। अब ये देखो, ये अपने आप में ये जो मीटिंग है सऊदी अरब में हुई है, दो कारणों से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। पहला कारण कि देखो, इंडिया ने जो है वेस्ट एशिया में अपनी एंगेजमेंट्स बढ़ाई है पिछले कुछ सालों की अगर बात करें, ठीक है, केवल तेल की डिप्लोमेसी नहीं है, अब और ज़्यादा डाइवर्सिफाइड मैनर में हम एंगेज कर रहे हैं। जैसे कि I two U two group में हम एक मेंबर के तौर पे चल रहे हैं, जिसको कई कुछ एक्सपर्ट्स वेस्टर्न कॉड के नाम से बोल रहे हैं। जैसे I two that means India और इसराइल, you to US और यूएई, ये चार कंट्रीज़ का ये ग्रुप हो गया जो कि अक्टूबर 2021 में शुरुआत हुई थी। इसके अलावा दूसरी तरफ देखा जाए तो आपको पता है कि जिस तरीके से अफगानिस्तान से यूएसए निकल के गया है तो उसके बाद में अफगानिस्तान बहुत ज़्यादा अनस्टेबल है, बहुत ही बुरी परिस्थितियों से गुजर रहा है। तो उस केस में उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये जो एंगेजमेंट है वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के साथ में, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाती है। तीसरी चीज़ कि अभी रिसेंटली आपको पता है कि सऊदी अरब और ईरान के बीच में एक पीस एग्रीमेंट फाइनलाइज करवाया है चाइना ने। तो इसका मतलब क्या हुआ कि चाइना की पकड़ बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और ये चीज़ जो थी वो इंडिया के आ, हमारे जो इंटरेस्ट है उसके कहीं ना कहीं फेवर में नहीं जाती हुई दिखाई देती है। और साथ में अमेरिकन रोल लगातार डिक्लाइन कर रहा है वेस्ट एशिया में और बीजिंग और मॉस्को लगातार अपनी प्रेजेंस को राइज कर रहे हैं। तो ये चीज़ भी कहीं ना कहीं इंडिया के लिए एक कंफर्टेबल चीज़ नहीं थी। पर ये जो मीटिंग हुई है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की, ये अपने आप में एक रिलीफ देने वाली बात है कि जहां पर चाइना अपनी प्रेजेंस लगातार बढ़ा रहा है, यूएसए की प्रेजेंस और पकड़ लगातार घट रही है वेस्ट एशिया में, उस टाइम पर इंडिया जो है वो सऊदी अरब और यूएई को साथ में लेकर के यूएसए के साथ मीटिंग करता है सऊदी अरब में बैठ के, ठीक है। तो ये अपने आप में पहले, पहली सिग्निफिकेंट पॉइंट तो ये हो गई कि क्यों ये मीटिंग इंपॉर्टेंट रही। दूसरा ये बताया जा रहा है कि हमारे यहाँ से अगर देखा जाए तो India no doubt Indo Pacific region में तो अपनी एक्सपेंशन कर चुका है, जैसे क्वाड की मेंबरशिप की इनकी बात करें, पर अब जो है वो वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के साथ भी अपनी एक इंटीग्रेटेड अप्रोच बनाना चाह रहा है, जिसमें सिक्योरिटी भी आ गई, इकोनॉमी भी आ गई, सोसाइटी भी आ गई, हर एक एंगल से एंगेजमेंट्स को बढ़ाना। तो इस तरीके से ये दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से हमें ये लगता है कि ये मीटिंग जो थी संडे को, जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की जो मीटिंग हुई, जिसमें यूएस, सऊदी अरब, यूएई और इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स पार्टिसिपेट करते हैं, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही। अब देखो ये मीटिंग में क्या-क्या बातें हुई। सबसे पहली चीज़ तो ये हुई थी कि कैसे भी करके रेड ने, रेल नेटवर्क और रोड नेटवर्क जो है वो डेवलप किया जाए वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के अंदर, और ये जो कनेक्शन हो इसमें वेस्ट एशिया का सीधा लिंक हो साउथ एशिया के साथ में। अब हमें ये तो पता है कि लैंड रूट के थ्रू तो देखो कम्युनिकेशन थोड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि वेस्ट एशिया की तरफ हमें जाना हो तो पाकिस्तान को क्रॉस करके जाना पड़ेगा, पर पाकिस्तान हमें उधर से एक्सेस देता नहीं है, तो हमारे पास में ऑप्शन क्या बचता है, लैंड रूट, पहला पॉइंट। दूसरा, जिस तरीके से चाइना अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत बहुत सारा पैसा जो है मार्केट में फेंक रहा है, दूसरी कंट्रीज में फेंक रहा है, तो चाइनीज डोमिनेंस जो है उसको काउंटर करने के लिए ये चारों कंट्रीज यहाँ पर साथ में आए हैं। इसके पीछे एक लॉजिक और ये भी है कि इंडियन रेलवेज की जो परफॉर्मेंस है ना वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव्ड है, तो इस केस में ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग का भी काम है कि हाँ जी इंडिया की रेलवे का जो मैकेनिज्म अच्छा है, तो क्यों ना हम जो ये पर्शियन गल्फ या अरेबियन पेनिनसुला वाला रीजन है वहाँ पर भी हम रेल नेटवर्क डेवलप करें, क्योंकि अभी रिसेंटली श्रीलंका में भी हम हमारी इंडियन रेलवे ने एक एग्जाम्पल सेट किया है कि किस तरीके से हमारी रेलवेज जो हैं वो क्विकली और टाइम पे काम करके देती है। तो एक तरीके से चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को काउंटर करना है, और दूसरी तरफ इंडिया एक कहता है ना कि इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा पार्टनर के तौर पे इमर्ज होना चाहता है। अब देखो भाई, जितना पैसा चाइना के पास है उतना पैसा इंडिया के पास अकेले के पास नहीं है, इसलिए इंडिया ग्रुपिंग पे विश्वास करता है और ये ठीक भी है, राइट। इसके अलावा चाइना के डेट ट्रैप से भी डरते हैं कंट्रीज। आपको पता है चाइना पहले कर्जा देता है, इन्वेस्ट करता है और फिर उसी कंट्रीज़ के जो रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर अपनी पावर क्लेम करनी शुरू कर देता है। तो यही चीज़ जो है एक डर का कारण भी बन जाती है। अब आगे देखो कि अब जो क्रूड ऑयल है उसी के अलावा उस पर ही डिपेंडेंसी नहीं रहेगी, उसके अलावा भी एंगेजमेंट्स हैं उनको भी डाइवर्सिफाई किया जाएगा इस मीटिंग के बाद में, जिसमें ट्रेड हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, ये सारी चीज़ें और इंक्लूड हो जाएंगी जो कि हो भी रही है पहले से। फिर बात आती है कि देखो अभी तक तो हमने ज़्यादातर जो चाइना की जो बेलिग्रेंस है या चाइना का जो एग्रेशन है उसको काउंटर करने के लिए हमने ज़्यादातर फोकस किया मैरीटाइम डोमेन में, और मैरीटाइम डोमेन में भी किस तरफ, ईस्टर्न साइड में, जिसमें हम क्वाड की बात बार बार करते रहते हैं या फिर मालाबार जो नेवल एक्सरसाइज होती है उसकी बात हम करते रहते हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, यूएस, जापान और इंडिया इनकी नेवी पार्टिसिपेट करती है या फिर इनके लीडर्स पार्टिसिपेट करते हैं। क्वाड एंड मालाबार एक्सरसाइज की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। इसके अलावा आई टू you to की जो मीटिंग्स हैं वो देखो स्टार्ट तो हो गया था I two U two October 2021 में, पर इसकी जो मीटिंग्स हैं या फिर इनकी जो पकड़ जो बननी चाहिए थी उस पर ये सवाल उठने लग गए थे कि भाई चाइना जिस तरीके से अपनी इमरजेंस क्रिएट कर रहा है, क्योंकि सीधी बात है सऊदी अरब और ईरान की जो राइवलरी है, जिसमें एक तरफ शिया सुन्नी कम्युनिटी है सऊदी अरब की तरफ और एक तरफ शिया कम्युनिटी है, तो दोनों के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट चलता है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा इंस्टेबिलिटी का सिनेरियो बनता है और उस चीज़ को सेटल करने के लिए चाइना ने कदम बढ़ा लिए। तो चाइना की एक जो ब्रोकरेज अप्रोच है ना वो बढ़ गई कि हाँ कैसे सेटल किया जाता है मुद्दों को। अब यहाँ पर इंडिया के लिए चैलेंज था कि अब क्या आई टू you to के बेसिस पे इंडिया अपनी प्रोग्रेस कर पाएगा, तो वही चीज़ अब यहाँ पे देखने को मिल रही है कि आई टू you to को एक सांस मिलेगी इस मीटिंग के बाद में। इसके अलावा जो अब्राहम अकॉर्ड्स हुए, जिसमें एक तरफ तो इसराइल और दूसरी तरफ यूएई और बहरीन, इनके बीच में पहले दुश्मनी थी, अब इनके बीच में बैठा करके शांति से वार्ता होती है और इनकी मीडिएशन किसने की, यूएसए ने। इसके अलावा सऊदी अरब और ईरान के बीच की जो, जो लड़ाई थी उसको नो डाउट चाइना ने सॉर्ट आउट किया है, पर कहीं ना कहीं एक रीजनल स्टेबिलिटी तो मिलेगी ना, उसका भी फिर बेनिफिट मिलेगा। भाई सीधी बात है, अगर दो ग्रुप्स के बीच में लड़ाई ना हो तो उसमें फिर इन्वेस्टमेंट का बेनिफिट मिलता है कि आप पैसा लगाओ और पैसा फिर बाद में ऑटोमेटिकली रिटर्न होगा। नहीं आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर दो, लड़ाई होगी तो एक दूसरे के ऊपर अटैक करने के चक्कर में जो भी डेवलपमेंट है उसको फिर आप डिस्ट्रॉय कर दोगे। तो इस चक्कर में रीजनल स्टेबिलिटी भी बहुत ज़रूरी थी, जो कि चाइना ने कर दी, कोई बात नहीं, पर हमारे लिए वो बेनिफिशियल होगी जब हम यूएस, सऊदी अरब, यूएई और इंडिया ये मिलकर के काम करेंगे। इसके अलावा लैंड कनेक्टिविटी वाला मैंने आपको बता ही दिया कि हम क्यों अभी भी वेस्ट एशिया के साथ में अरेबियन सी के थ्रू कनेक्टिविटी की बात कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान क्रॉस करके ही हमें वेस्ट एशिया जाने का मौका मिल सकता है और पाकिस्तान से हमारे रिश्ते अच्छे चल नहीं रहे हैं। तो देखो, एक तो ऐसी बात है कि आज के टाइम पे जिस तरीके से दो धड़ों में बटी हुई है दुनिया, ठीक है, जिसमें एक तरफ तो है वेस्ट और दूसरी तरफ है रशिया, या फिर एक तरफ है वेस्ट दूसरी तरफ रशिया है चाइना, तो उनके बीच में जो बैलेंसिंग एक्ट है जिसमें इंडिया दोनों पार्टीज के साथ एंगेज कर रहा है, ये देखो हमारी परीक्षा लेता रहेगा। पर यस, हमने जो लुक वेस्ट पॉलिसी जो हमारी है उसके लिए ये जो अभी काम किया नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग करवाना और जो इन्वेस्टमेंट है, ट्रेड है, उसको एक्सपेंड करने के लिए आगे के लिए व्यवस्था करना, ये अपने आप में अच्छी अप्रोच है, ये चीज़ बताई गई है। ठीक है, आगे चलते हैं। Next article lower in higher education, article को लिखा है क्रिस्टोफ जेफ्रोलॉट और ए कलियारसन, इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा हुआ है। देखो रिसेंटली रिपोर्ट रिलीज होती है 2020-21 से related, all India all India survey on higher education, जिसमें ये कंट्रास्टिंग ट्रेंड्स के बारे में बता रहे हैं कि एक तरफ तो जो सोसाइटी में डाउन ट्रोडन या फिर मार्जिनलाइज सेक्शन है वो फॉरवर्ड जाता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि दूसरी तरफ दूसरा सेक्शन है वो बैकवर्ड आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसमें ये बताया जा रहा है कि दलित, आदिवासी, ओबीसीज, इनकी बात करें तो इनका जो एनरोलमेंट है हायर एजुकेशन में वो 4.2, 11.9 और 4% जो है वो राइज हुआ है 2019-20 के कंपैरिजन में 2020-21 में। ओके, जबकि दूसरी तरफ देखा जाए तो अपर कास्ट जो है उनका जो एनरोलमेंट है वो मंडल कमीशन की जो, अ, मंडल सेकंड जो इम्प्लीमेंट हुआ, इसका मतलब हुआ कि रिसेंट मतलब जो रिजर्वेशन में और जो प्रोविजंस किए गए थे, राइट, तो उसके बाद में टू थाउजेंड्स के टाइम पे थोड़ा सा डाउन गया था, ठीक है। मतलब आप देखो कि रिजर्वेशन का जो प्रोविजन किया गया था उसमें आप देखो कि, अ, enrolment of higher, higher caste in higher education वो डिक्लाइन कर रहा था। फिर उसके बाद में जैसे ही एक बार टाइम ट्रेंड चेंज होता है या फिर ट्रेंड सेट होता है, उसके बाद में हायर कास्ट का जो एनरोलमेंट है वो फिर से राइज होने लग गया 13.6% की रेट से। जबकि ये सारा प्लस प्लस आ गया, जबकि मुस्लिम स्टूडेंट्स की जो है वो एनरोलमेंट रेट वो ड्रॉप कर रही है, जो कि 2019-20 से अभी के कंपैरिजन में, अब मतलब 2019-20 से 2020-21 का जो डेटा है उसमें देखा जाए तो 8% का डिक्लाइन देखने को मिला है। और आप देख सकते हो कि वो डिक्लाइन लगभग 1,79,147 स्टूडेंट्स का है। तो कुल मिलाकर के मुस्लिम कम्युनिटी का जो आप कह सकते हो रिप्रेजेंटेशन है हायर एजुकेशन में वो है कम। फिर आगे बताया जा रहा है कि सबसे ज़्यादा जो डिक्लाइन हुआ है वो यूपी में देखने को मिला है। लगभग लगभग आप देख लो कि 36% जो डिक्लाइन है वो तो यूपी में देखा गया है। फिर जम्मू कश्मीर में देखा गया है जिसमें 26% के लगभग है, ठीक है, जो टोटल डिक्लाइन है उसमें से। फिर महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, गुजरात में ये फॉलो करने वाले स्टेट्स हैं। इसके आगे देखा जाए तो ओबीसीज की अगर बात करें तो ओबीसीज जो हैं, जितना हायर एजुकेशन में एनरोलमेंट होता है उसका 36% तो ओबीसी स्टूडेंट्स हैं। फिर दलित्स की बात करें तो 14.2% है, आदिवासी है 5.88% है, जबकि मुस्लिम्स जो है वो बॉटम में आ रहे हैं। बोलो उनका, उनका जो आप कह सकते हो एनरोलमेंट है वो 4.6% ही है टोटल जो एनरोलमेंट है हायर एजुकेशन में। जबकि सोसाइटी में बोला मुस्लिम कम्युनिटी 15% है। तो बोले ये डिक्लाइन जो है वो बहुत ज़्यादा कंसर्निंग है। फिर बताया जाता है कि सच्चर कमेटी की रिपोर्ट आती है 2006 में, उसमें ये बताया गया था कि मुस्लिम एजु-, मुस्लिम्स का जो एजुकेशन में पार्टिसिपेशन है वो बैकवर्ड कम्युनिटीज़ के कंपैरिजन में भी बुरा जा रहा है। तो बोलो उसके लिए हमें कुछ अफर्मेटिव अप्रोचेज अपनाने की ज़रूरत है। फिर इसके बाद में देखा जाए तो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जो रिलीज है उसके हिसाब से देखा जाए, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के हिसाब से तो 18 से 23 साल की उम्र का अगर हम एक सेगमेंट उठाएं तो वो इसी ट्रेंड को शो करता है कि मुस्लिम्स का जो पार्टिसिपेशन हायर एजुकेशन में वो डिक्लाइन हो रहा है। मुस्लिम्स जो हैं वो दलित और आदिवासियों से भी बुरा परफॉर्म करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इसका मतलब कि पीएलएफएस डेटा के अकॉर्डिंग अगर देखें तो आप खुद देख लो कि हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में मुस्लिम कम्युनिटी के जो भी 18 से 23 साल के लड़के हैं, मतलब 18 से 23 साल के जो यूथ हैं, उनमें से केवल 19% ही ऐसे हैं जो कि हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि आदिवासीज में 21% जाते हैं और दलित्स में 26%, हिंदूज हिंदू ओबीसीज में 34% और आप देख सकते हो अपर कास्ट हिंदू हिंदूज की बात करें तो 45%। इसका मतलब ये हुआ कि जितना परसेंटेज जितना परसेंटेज बाकी कम्युनिटीज़ के लोग हायर एजुकेशन में पढ़ने के लिए जाते हैं इस एज ग्रुप के 18 से 23 में उम्र के में, उसमें आप मुस्लिम्स का रिप्रेजेंटेशन देखो केवल 19% है, जो कि कंपैरेटिवली कम है। फिर आगे राइटर बता रहे हैं कि आप देखो कि most populous populous state of India UP, यहाँ पर जो है वो लगातार डिक्लाइन देखने को मिल रहा है ना, इसी की वजह से बोला नेशनल एवरेज भी डिक्लाइन कर रहा है, क्योंकि सीधी बात है सबसे बड़ा पॉपुलस, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाले स्टेट में ही अगर डिक्लाइन है तो फिर वो कॉमन ट्रेंड बन जाता है फिर, ठीक है, क्योंकि फिर नंबर्स वहाँ से ज़्यादा आते हैं। मुस्लिम्स की अगर बात करें तो स्टेट में टोटल पॉपुलेशन है ट्वेंटी परसेंट, जबकि एनरोलमेंट कितना है वहाँ पर यूपी में फोर पॉइंट फाइव परसेंट। तो ये तो है सारा का सारा स्टार्ट्स। अब हम समझते हैं कि क्यों हुआ ऐसा, ये डिक्लाइनिंग ट्रेंड क्यों देखने को मिल रहा है। और दूसरी तरफ एक और एक और स्टेट है केरला, जहां पर मुस्लिम्स अच्छी खासी स्ट्रेंथ रखते हैं, वहां पर इसका जस्ट रिवर्स ट्रेंड देखने को मिलता है, वो देखते हैं। अब देखो केरला है, वहां पर पॉजिटिव एनरोलमेंट देखने को मिल रहा है, ठीक है, वहां पर मुस्लिम यूथ लगभग लगभग 43% एनरोलमेंट देखने को मिल रहा है, ठीक है, हायर एजुकेशन में। इसके अलावा इसका लॉजिक क्या है, क्यों ऐसा केरला में बाकी कंट्री के कंपैरिजन में ट्रेंड रिवर्स दिख रहा है? बोलो वहां पर पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन जो है वो चल रहा है। पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन का मतलब हो गया कि मुस्लिम्स को फेवर किया जाता है कि वो हायर एजुकेशन में ज़्यादा से ज़्यादा एनरोल करें, ठीक है। तो इसके लिए हमें एजुकेशन कैपिटल तैयार करनी पड़ती है। इसका मतलब आप इंफ्रास्ट्रक्चर और ये डेवलप करो, फिर उसके बाद में रिजर्वेशन का प्रोविजन कर सकते हो, या फिर स्कॉलरशिप प्रोविजंस जो हैं वो उनको अच्छे से इंप्लीमेंट किया जा सकता है। तो बोलो मुस्लिम्स को केरला में 10% तो गवर्नमेंट जॉब्स में रिजर्वेशन है और 12% हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में रिजर्वेशन है। बोला ये जो पॉइंट है इसने सपोर्ट किया है, जिसकी वजह से वहां पर एजुकेशन राइज हुई है। बोला एजावाज जो है केरला की कम्युनिटी, बोला उनको जो रिजर्वेशन मिलता है दैट इज अराउंड 14%, ठीक है। बाकी मुस्लिम्स जो हैं, ठीक है, वो आप देख सकते हो कि ओबीसी कोटा के अंदर फिर एजावाज के बाद में नंबर 2 पे आ जाते हैं, ठीक है, ओबीसी लिस्ट के अंदर ही मिलता है मुस्लिम्स को वहाँ पे रिजर्वेशन। तो ये चीज़ शो करती है। अब सवाल ये है कि किस तरीके से अभी ये डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। तो पहला पॉइंट तो ये कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है ना बहुत कम मिल रही है मुस्लिम्स को, इस वजह से फिर वो हायर एजुकेशन में ज़्यादा दिमाग लगाते नहीं है, ठीक है, क्योंकि सबसे कम जो अब देख अनएम्प्लॉयमेंट रेट, सबसे ज़्यादा जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट देखने को मिल रही है वो इसी सोशल रिलीजियस ग्रुप में मुस्लिम्स में ही देखने को मिल रही है, जिससे रिलेटेड ये डेटा बताया जा रहा है। और पॉइंट ये बताया जा रहा है कि अगर एक सीवी में एक सीवी में ब्राह्मण, दलित और मुस्लिम अगर तीन कैटेगरीज के फॉर्म डाले जाएं अलग-अलग जगह पे, तो आप देखोगे कि ब्राह्मण नेम जो है उसको प्रेफरेंस ज़्यादा मिलेगी। ये यहाँ पर इनकी अपना कंसर्न है। फिर पहला तो कंसर्न हो गया कि भाई अनएम्प्लॉयमेंट रेट ज़्यादा है इनके बीच में, मतलब मुस्लिम्स के बीच में। दूसरा, इस पर्टिकुलर कम्युनिटी की अगर बात करें हम, ठीक है, हमारे देश में सेकंड पॉइंट आ जाता है कि ब्लीक कॉन्टेक्स्ट आ जाता है कि पैसा चाहिए होता है पढ़ाई के लिए, और पैसे की कमी की वजह से फिर ये पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। और इस केस में फिर अपनी खुद की लाइवलीहुड अर्न करने के लिए मजबूरन मुस्लिम्स को क्या करना पड़ता है, फिर अपने घर के छोटे मोटे काम जो भी होते हैं उनमें हाथ बटाना पड़ता है, चाहे फिर वो वीविंग से रिलेटेड हो, कार रिपेयर से रिलेटेड हो, फिर उन कामों में वो लग जाते हैं, तो पैसे की कमी। तीसरा पॉइंट ये बताया जा रहा है कि मुस्लिम कम्युनिटी के खिलाफ में लगातार वायलेंस बढ़ रहा है, जिसकी वजह से उनका जो स्पेशल मोबिलिटी है, एक जगह से दूसरी जगह आना जाना, उस पर बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन लग गई है। इसका भी कहीं ना कहीं साइड इफेक्ट देखने को मिल रहा है। तो ये अपने आप में तीन कारण बताए जा रहे हैं कि क्यों मुस्लिम कम्युनिटी का जो रिप्रेजेंटेशन है हायर एजुकेशन में वो कम होता चला जा रहा है। इसके अलावा बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट को जो है वो रीजनेबल पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है। सजेशन आ गया है लास्ट में, जिसमें बोला सच्चर कमेटी रिपोर्ट की बात कर लो या फिर मिश्रा रिपोर्ट की बात कर लो, दोनों में ये कहा कि पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन हमें लाना होगा मुस्लिम्स के फेवर में, जिसमें आप जिस तरीके से केरला में एनरोलमेंट राइज देखने को मिल रहा है, बोलो वो ट्रेंड फिर बाद में पूरे कंट्री में देखने को मिल सकता है। जबकि कई स्टेट्स हैं जैसे कर्नाटका, ठीक है, वहाँ पर रिवर्स देखने को मिल रहा है कि हाँ कुछ कोटा दिया हुआ था मुस्लिम्स को ओबीसी के अंडर में, वो उनसे विड्रॉ तक कर लिया गया है। तो बोले यहाँ पर रिवर्सल नहीं होना चाहिए, हमें अगर कंट्री को प्रोग्रेस करानी है तो वही बात है कि कोई भी सिटीजन को हमें सेकंड क्लास सिटीजन नहीं कंसिडर करना चाहिए और साथ में लेकर के आगे चलना चाहिए। अब इसमें आपकी पोलैरिटी कहीं पे दिमाग में नहीं आनी चाहिए, बायसनेस कहीं नहीं आनी चाहिए, एकदम प्रॉपर आपका बैलेंस्ड आंसर होना चाहिए। तो आर्टिकल अच्छा था, मेन मेन पॉइंट हमने निकाल लिए। अब बीजेपी कर रही है, कौन सी पार्टी कर रही है, उससे हमें कोई मतलब है नहीं, ठीक है। सरकार क्या कर रही है, गवर्नमेंट पॉलिसी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इस डिस्कशन में ये दो ही आर्टिकल्स थे। Thank you very much.